जय हिंद एवरीवन। सबसे पहले आप सभी साथियों को हमारे तरफ से हैप्पी दिवाली। अभी तक तो आप लोगों को इंडियन आर्मी की वर्दी नहीं मिल पाई है, लेकिन मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि अगला दीपावली आप लोग बॉर्डर पर ए के फोर्टी सेवन के साथ मनाओ। उसके लिए आप लोगों को लगातार मेहनत करना पड़ेगा मेरे भाई। अगर लगातार मेहनत करते रहोगे तभी कुछ होगा। अगर पहले से ही सोच लोगे कि मुझसे तो कुछ नहीं हो पाएगा, मुझसे तो दौड़ नहीं निकल पाएगा, मुझसे तो पेपर नहीं निकल पाएगा, तब तो आगे कुछ भी नहीं होगा। अगर प्रयास करते रहोगे ना तो जरूर कुछ होगा मेरे भाई। तो लगातार मेहनत करते रहो और अगला दीपावली आप लोगों को बॉर्डर पर मनाना है। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, अगर आप इस साल t.a आर्मी का भर्ती देखने जाने वाले हो तो जरूर आपके मन में ये चल रहा होगा कि यार इस साल जो t.a आर्मी की भर्ती होने वाली है, नोटिफिकेशन के माध्यम से तो ये बताया गया है कि 1600 मीटर दौड़ने के लिए उम्र के हिसाब से टाइम दिया जाएगा। मतलब जिनका उम्र 30 साल से कम रहेगा तो उन लोगों को 5 मिनट 45 सेकंड तक का टाइम दिया जाएगा, और जिनका उम्र 30 साल से लेकर 42 साल के बीच में रहेगा तो उन लोगों को 1600 मीटर दौड़ने के लिए साढ़े छः मिनट तक का टाइम दिया जाएगा। ऐसा नोटिफिकेशन में बताया गया है। तो इस को लेकर बहुत सारे दोस्त अभी भी एकदम परेशान होंगे कि यार टाइम मिलेगा कि नहीं मिलेगा। मेरे भाई अब तो अक्टूबर आप लोगों का आज समाप्त हो जाएगा, अब कल से नवंबर आ जाएगा। 4 नवंबर से जोन फोर्थ का भर्ती चालू होने वाला है और जोन फोर्थ में कहां कहां पर भर्ती कराया जाएगा वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं कि हाँ इस इस लोकेशन पर भर्ती कराया जाएगा। और जो टाइमिंग का बात है ना उसके बारे में भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट बताने वाला हूँ, और वैसे नहीं बताने वाला हूँ, जो हकीकत बात है, जो रियल बात है वही मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। और जो जैसे काफ़ी सारे दोस्त ऐसे हैं ना जिनका अभी तक जन्म प्रमाण पत्र नहीं बन पाया है, तो जिनका जन्म प्रमाण पत्र नहीं बन पाया है वो लोग भर्ती देखने जाएंगे, रेस मार देंगे तो उनके साथ क्या हो सकता है वो सारी चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। समय आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक बात क्लियर बता दे रहा हूं, आप लोग इस बात को बुरा नहीं मानना। बहुत सारे दोस्त सोच रहे हैं ना कि हमारा t.a आर्मी का दौड़ लग जाएगा, मेडिकल फिट हो जाएंगे तो भर्ती हो जाएंगे। मेरे भाई पहले t.a आर्मी का पेपर नहीं होता था, लेकिन अब t.a आर्मी में भी पेपर होने लगा है और जीके के 20 प्रश्न t.a आर्मी में पूछे जाएंगे। तो दौड़ के साथ साथ आप लोगों को पढ़ाई करने का भी जरूरत है मेरे भाई। ऑल इंडिया के लिए 5000 के आसपास में t.a आर्मी में वैकेंसी देखने को मिला है ना, तो उस 5000 वैकेंसी के लिए मतलब कम से कम 25 से 30 हजार लोग दौड़ पास करेंगे, मेडिकल फिट होकेंगे और भर्ती तो 5000 लोग होकेंगे। तो दौड़ के साथ साथ पढ़ाई भी करना पड़ेगा। और कुछ लोग सोचते हैं कि t.a आर्मी में दौड़ मार देंगे तो हमारा नाम हो जाएगा, तो नाम से कुछ नहीं होने वाला है मेरे भाई। नाम तो हमारा भी बहुत ज्यादा है, लेकिन जब वर्दी लोगे ना तभी कुछ होने वाला है, ठीक है ना, तभी आपका सपना पूरा होगा। तो दौड़ के साथ साथ पढ़ाई करने का जरूरत है। जितने भी साथी t.a आर्मी का तैयारी कर रहे हैं या इंडियन आर्मी जीडी ट्रेडमैन और डब्ल्यूएमपी का पेपर 2025 में देने वाले हैं और अभी तक ये सैनिक बैच नहीं लिए हैं, तो फटाक से ये सैनिक बैच ले लें। इसका प्राइस भी ज्यादा नहीं है, सिर्फ एक रुपया है और इस पर भी सिर्फ आज तक मतलब जैसे दस परसेंट का छूट है, उसके लिए आपको एक कूपन कोड यूज करना पड़ेगा एन डी सी टेन, ठीक है ना। और ये सैनिक बैच कैसे मिलेगा, इस सैनिक बैच को लेने के लिए आपको प्ले स्टोर से ये एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। प्ले स्टोर से एन डी सी ऐप आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, ये लोगो वहां पर दिख जाएगा, ठीक है ना। जब एप्लीकेशन डाउनलोड हो जाएगा तो यहाँ रजिस्टर पर जाना और अपना आईडी पासवर्ड यहाँ पूरा का पूरा बना लेना। आईडी पासवर्ड बनाने के बाद यहाँ रजिस्टर पर क्लिक करना, उसके बाद से एप्लीकेशन खुल के आप लोग के सामने आ जाएगा, इसको अलाउ कर देना, ठीक है ना। उसके बाद से फिर क्या होगा, पेड कोर्स में जाना है और वहां पर सैनिक बैच दिख जाएगा, तो वहां N D C ten coupon code का यूज करके और ये सैनिक बैच ले लेना है। एक चीज मैं आप लोग को बता दिया हूं, अब आप लोग देख लेना। मैं इसलिए बोला हूं ना क्योंकि पहली तारीख से मतलब कल से इसमें जैसे क्लास चालू हो जाएगा, चैप्टर वाइज मैं जीके का क्लास करा दूंगा, पूरा का पूरा जितना भी चैप्टर है जीके का चैप्टर वाइज क्लास करा दूंगा। उसके बाद से रीजनिंग का भी साथ ही साथ चलेगा, जब रीजनिंग का समाप्त हो जाएगा तो मैथ का भी पूरा जिस लेवल का प्रश्न पूछा जाता है वो करा दूंगा, ठीक है ना। और साइंस का पीडीएफ दे दूंगा चैप्टर वाइज। तो जो लोग जुड़े रहेंगे पढ़ेंगे वो लोग जैसे पेपर में अच्छा स्कोर करेंगे और उनका फाइनल सिलेक्शन भी होगा, आप लोग देख लेना, ठीक है ना। चलते हैं जहां जहां जैसे चार तारीख को भर्ती कराया जाएगा उस लोकेशन को देख लेते हैं। बताया गया है यहाँ पर बीम के बारे में बताया गया है, पहले ही मैं आप लोगों को बता दिया हूं कि जिन लोगों का उम्र है जैसे तीस साल से अधिक रहेगा तो उन लोगों का एक बीम माफ रहेगा। अगर आप दस बीम मारोगे तो आपको बीम में चालीस नंबर मिलेगा। और जिनका उम्र तीस से लेकर बयालीस साल के बीच में रहेगा वो लोग नौ बीम मारेंगे तो उन लोगों को चालीस नंबर मिल जाएगा, ठीक है ना। तो जिनका ज्यादा उम्र रहेगा तो फिर उन लोगों को बीम में एक बीम माफ रहेगा। तो ये दौड़ के बारे में ये जो नोटिस दिया गया है ना, तो इसके बारे में कितना सच्चाई हो सकता है वो मैं आप लोगों को बता रहा हूं। अब देखो चार तारीख से भर्ती चालू होगा तो चार तारीख को ना तेरह यूनिट मिलकर भर्ती करा रही है। कितने यूनिट मिलकर? तेरह यूनिट मिलकर भर्ती करा रही है, ठीक है ना। और ये भर्ती कहां कहां पर होने वाला है, तो ये देखो कोल्हापुर महाराष्ट्र में एक जगह तो हो गया, कहां पर भर्ती होगा? कोल्हापुर महाराष्ट्र में। बारे में भी मैं आप लोग को जिस दिन दौड़ होगा उसके बारे में बता दूंगा कि हाँ कोल्हापुर महाराष्ट्र में कितना टाइम मिला है। और दूसरा जो आपका भर्ती होगा वो आपका कहां पर कराया जाएगा? कोयम्बटूर जो तमिलनाडु में है, तमिलनाडु में भर्ती कराया जाएगा दूसरा जगह, ठीक है ना। चार तारीख को कहां पर भर्ती कराया जाएगा? तमिलनाडु में कराया जाएगा। और जितना टाइम मिलेगा उतना मैं आप लोगों को बता दूंगा, ठीक है ना। आप लोग लोकेशन देख लो कि कहां कहां पर चार तारीख को भर्ती चल रहा है। जब लोकेशन जानते रहोगे, इसके बारे में जानते रहोगे, तो जब भर्ती चालू हो जाएगा तब आप लोग मतलब सर्च मार मार के देखोगे कि भाई यहाँ पर कितना टाइमिंग मिला था, वहां पर कितना टाइमिंग मिला था। और मैं भी आप लोगों को लोकेशन का नाम बता दे रहा हूं, तो सभी जगह का टाइमिंग के बारे में मैं आप लोग को चार तारीख को बताऊंगा। बेलगावी कर्नाटक है, तो आपका तीसरा जगह कर्नाटक में चार तारीख को भर्ती कराया जाएगा, ठीक है ना। तीसरा जगह कर्नाटक में चार तारीख को भर्ती कराया जाएगा। उसके बाद से कहां पर कराया जाएगा? देवलाली में भर्ती कराया जाएगा, नासिक जो महाराष्ट्र में ही पड़ता है। चार तारीख को ना देखो महाराष्ट्र में दो जगह भर्ती कराया जाएगा, लोकेशन दो जगह का दिया है, यहाँ पर भी आपका चार तारीख को भर्ती कराया जाएगा। अब पांचवा जो जगह है ना वो आपका यहाँ पर दिया है अंडमान एंड निकोबार में भर्ती कराया जाएगा, ठीक है ना। आप लोग देख लो पांचवा जगह अंडमान एंड निकोबार में भर्ती कराया जाएगा। तो महाराष्ट्र में आपका चार तारीख को टी आर्मी का भर्ती कराया जाएगा, तमिलनाडु में भर्ती कराया जाएगा, कर्नाटक में भर्ती कराया जाएगा और कहां पर कराया जाएगा, अंडमान एंड निकोबार में भर्ती कराया जाएगा। तो पांच जगह भर्ती होगा, ठीक है ना। अब देखते हैं जब भर्ती चालू होता है तो कहां पर कितना टाइमिंग मिलता है। मेरे भाई जिन लोगों का दौड़ नहीं निकलेगा वो लोग कोई बात बोलेंगे तो ज़्यादा उसको लेकर आप अंदर से डीमोटिवेट नहीं होना, क्योंकि सच्चाई कुछ और रहता है और बताया कुछ और जाता है। जिन भाइयों का दौड़ निकलेगा उन लोगों से सही बात पता चल पाएगा और मैं भी आप लोगों को बताने का कोशिश करूंगा। और दौड़ का तैयारी कर रहे हो, मैं आप लोगों को एक बात और बता दे रहा हूँ जिसमें हंड्रेड परसेंट सच्चाई है मेरे भाई। जैसे जिस ग्राउंड में पहले मैं पाँच चक्कर लगाता था तो चार मिनट जैसे छत्तीस छत्तीस सेकंड में मैं मारा था, चार मिनट अड़तीस सेकंड में मारा था, लेकिन अभी उसी ग्राउंड में पाँच चक्कर लगाने में पता है कितना टाइम लग रहा है, पाँच मिनट दस सेकंड से अधिक लग रहा है। बहुत प्रयास किया मतलब डाउन करने का, लेकिन नहीं डाउन हो पा रहा है। इसके पीछे का रीजन यह है कि बस एक महीने का टाइम मिला, अब एक महीने में पैर में भी प्रॉब्लम हो गया, और नहीं तो तीन चार दिन से तो मेरा एकदम तबीयत खराब था, तीन चार दिन से तो मैं एकदम दौड़ने गया ही नहीं हूँ। और बाकी जितने भी दोस्त हैं बहुत कम ही लोगों का, दो तीन लोगों का बस मतलब वही चार मिनट पचास सेकंड, चार मिनट चालीस सेकंड होगा, नहीं तो सभी लोगों का टाइमिंग पाँच मिनट दस सेकंड, पाँच मिनट बारह सेकंड, पाँच मिनट बीस बीस सेकंड तक है। ये रियलिटी है मेरे भाई। तो हर ग्राउंड का यही मतलब जैसे हाल है, बस दो तीन लोगों का अच्छा रनिंग है, क्योंकि इसके पीछे का रीजन है टाइम ही नहीं मिला है मेरे भाई, एक महीने का टाइम मिला है। तो मतलब जैसे जो लिखा गया है टाइम देने के लिए ना, टाइम मिल भी सकता है, क्योंकि हम लोग खुद भाई जब भर्ती आता था तो बहुत खतरनाक मतलब बहुत अच्छे से दौड़ते थे, पूरा एकदम ग्रुप बना बना के अच्छे से। लेकिन अभी कोई ग्राउंड में आता है कोई नहीं आता है, उतना अभी जुनून नहीं है मेरे भाई, मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। और मैं यूट्यूब पर पढ़ाने भी लगा हूँ, नहीं तो मैं तो पूरा दोनों तीनों टाइम जाया करता था, अभी तो सिर्फ एक टाइम किसी तरह से जाता हूँ। तो भाई यही सारी बातें हैं, आप लोग दौड़ को लेकर ज़्यादा परेशान नहीं रहना। दौड़ में जाने से पहले ये डॉक्यूमेंट जरूर बनवा लेना, नहीं तो दौड़ में चले जाओगे अगर ये डॉक्यूमेंट नहीं रहेगा तो बड़ा दिक्कत हो जाएगा, ठीक है ना। आपका बर्थ सर्टिफिकेट को लेकर मैं शुरुआत में जो बताया हूँ तो बता दे रहा हूँ, बहुत लोगों का बर्थ सर्टिफिकेट नहीं बन पाया है। सौ में से ना कम से कम मतलब दस पंद्रह लोगों का सिर्फ बर्थ सर्टिफिकेट बन पाया है सेक्रेटरी के पास जाकर। लेकिन अभी तहसील में जाना पड़ रहा है, नोटरी बनवाना पड़ रहा है, तहसील में से जब नोटरी बन रहा है तो उसको लेकर ब्लॉक में जाना पड़ रहा है, तो बहुत लोगों का नहीं बन पाया है। लोगों को वो लोग थोड़ी के बाहर कर देंगे मेरे भाई। बर्थ सर्टिफिकेट अगर नहीं बन पाया है, आपका प्रोसेसिंग में है, तभी भी काम चल सकता है, ठीक है ना, उसको लेकर परेशान नहीं होना। बाकी जहां जहां भर्ती होगा वो सारी चीजें मैं आप लोगों को बता दिया हूँ, और ग्राउंड का हालात क्या है ये भी मैं आप लोगों को बता दिया हूँ, अपना टाइमिंग के साथ साथ आप लोगों को बताया हूँ। तो चलो ठीक है, देखो मेरा तो थोड़ा वजन भी ज़्यादा हो गया था, अभी तो थोड़ा ठीक ठाक हो गया हूँ, और बीच में ज़्यादा प्रेशर डाल दिया तो पैर में भी थोड़ा सा दिक्कत हो गया। ऐसे ही होता है जब दौड़ छोड़कर और अचानक में दौड़ बनाना चाहोगे तो ऐसे ही होता है।
तो अभी दो तीन दिन से तो तबीयत भी खराब था, बहुत ज़्यादा दवा खा रहा हूँ। अब देखता हूँ जब फिर से ग्राउंड में जाऊँगा दौड़ने तो दवा खाने के बाद सांस भी फूलता है, ये आप लोगों को पता होगा। आप लोग दवा खाकर, वैसे भगवान ना करें कोई दवा खाकर दौड़ने जाए, लेकिन जो लोग दवा खाकर दौड़ते हैं उन लोग का सांस बहुत ज़्यादा फूलता है, आप लोग देख लेना, ठीक है ना। तो यही सारा हाल है। अब चार तारीख को देखते हैं क्या होता है। चार तारीख को इन पांचों जगहों के दौड़ के बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है ना। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।